हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी SAIL के काउंटर के ऊपर। दोस्तों आज ऑलमोस्ट 9% की तेजी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया में रहती हुई देखने को मिली है। क्या बजट तक इस काउंटर को होल्ड करना चाहिए? क्या बजट तक इस काउंटर में लगभग 100 से 130 रुपए तक की जगह बनती हुई देखने को मिलेगी? और क्या होंगे थर्ड जनवरी के यानी कल के टारगेट? सारी जो जानकारी है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके जरूर जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मिंट की तरफ से एक आर्टिकल निकल कर आता है, जहां पर आप देख सकते हैं Tata steel, JSPL, SAIL, JSW steel, ये सारे काउंटर्स पर एक आर्टिकल निकल कर आता है। और यहां पर मेटल्स की बहुत ज्यादा चर्चा की गई है, जहां पर आप देख सकते हैं domestic steel demand is expected to maintain at a growth of six to seven percent this year. जी हां दोस्तों, इस साल 6 से 7% तक की डिमांड जो है वो आपको बढ़ती हुई देखने को मिलेगी इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग के जरिए। और गवर्नमेंट का भी यहाँ पर बहुत सारा आप कह सकते हैं कि, आ, अनाउंसमेंट्स आती हुई देखने को मिलेगी as per brokerages and research from Antique Stock Broking. और इनका क्या मानना है? इनका यही मानना है कि यहाँ पर जो कंपनी के प्रॉफिट्स है, एबिटा है, वो आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। एंड जो METAL STOCKS को आपको बाय करना है, यहाँ पर दो METAL STOCKS को बाइंग की सलाह दी गई है, Tata Steel and JSPL, and Steel Authority of India को होल्ड की कैटेगरी में रखा गया है। तो ओवरऑल यहाँ पर बुलिशनेस आपको नजर आती हुई देखने को मिल रही है। और आप देख सकते हैं पिछले 5 सेशंस में काउंटर ने 14% की तेजी कर दी है। और अगर 92 रुपीस का जो लेवल है, जो इसका बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, अगर वो रेजिस्टेंस की क्लोजिंग आ जाती है देन आपको 102 रुपए तक के भी लेवल्स इसमें आसानी से देखने को मिल जाएंगे। तो कल का दिन काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आज के मार्केट्स की बात करें तो हर इंडेक्स आज पॉजिटिव में था। Sensex, Nifty, Nifty bank, bank Nifty mid cap 100, ये सारे इंडेक्स आज इस पॉजिटिव में ट्रेड करते हुए देखने को मिले। और जो निफ्टी का मेटल इंडेक्स है वो आज अपने नए 52 वीक हाइस पर ट्रेड करता हुआ देखने को मिला है। और वॉल्यूम की अगर अपन बात करें तो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया में 87 मिलियंस की वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है। छह रुपये तीस पैसे की बढ़ोतरी जो है वो आज इस काउंटर में होती हुई देखने को मिली है। इंट्राडे के हाई की अगर बात करें तो एट्टी नाइन रुपीज फिफ्टी पैसे का स्टॉक का इंट्राडे का हाई था। तो ऑलमोस्ट दोस्तों स्टॉक अपने इंट्राडे के हाइस पर ही फ्लोट कर रहा था। वो एडजस्टेड क्लोजिंग जो थी वो 88.95 पर आती हुई देखने को मिली, वरना आज स्टॉक ने बहुत तगड़ा कारोबार किया था। अगर अपन इसके 52 वीक हाई की रेंज की बात करें तो एक सौ तेरह रुपए का इसका 52 वीक हाई है, जो कि पहले एक टाइम पर अगर अपन बात करें 3 से 4 महीने पहले लगभग डेढ़ सौ रुपए पर भी हुआ करता था। डेढ़ सौ रुपए से घटकर अभी एक सौ तेरह रुपए रहता हुआ देखने को मिल रहा है इसका 52 वीक हाई है। एंड अगर कंपनी की स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो 131 की कंपनी की बुक वैल्यू है, दस रुपये पचासी पैसे की कंपनी की ईपीएस है, एवरेज पीई है 8.3 की, फेस वैल्यू की अगर बात करें तो फेस वैल्यू है 10 का। तो आप कह सकते हैं कि ये स्टॉक हाईली अंडर वैल्यूड है। जब तक ये शेयर 100 रुपए के नीचे तब तक हाईली अंडर वैल्यूड है। उसके बाद 100 रुपए के बाद जैसे ये शेयर आगे बढ़ेगा वैसे वैसे इस स्टॉक में वैल्यू अनलॉकिंग बनती हुई देखने को मिलेगी। और आपने देखा होगा इसके मैक्सिमम चार्ट्स आपने देखे होंगे तो काउंटर ने दो सौ रुपये का लेवल भी पहले छुआ है। एंड अभी भी दोस्तों अगर कंपनी के नतीजे अगले क्वार्टर में अच्छे आते हैं तो आप I think so minimum hundred का तो लेवल आपको आसानी से इस काउंटर में देखने को मिलेगा। वही डिलीवरी एंड वॉल्यूम एनालिसिस की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं पहले यानी अपन बात करें फ्राइडे के दिन, फ्राइडे के दिन तीन करोड़ की वॉल्यूम आई, आज के दिन 9 करोड़ की वॉल्यूम आती है। तो वॉल्यूम में जस्ट ऑलमोस्ट दोस्तों आज तीन गुना की बढ़ोतरी होती हुई देखने को मिली है। और अगर आप डिलीवरी परसेंटेज दोस्तों 25% से ऊपर आने लगा है, देन आने लगे, देन डेफिनेटली ये काउंटर आपको जरूर हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर निकलता हुआ देखने को मिलेगा। रेजिस्टेंस की अगर अपन बात करते हैं मंथली बेसिस के रेजिस्टेंस है, तो मंथली बेसिस पर 89.62 एंड मुझे लगता है कि 92 का रेजिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर 92 का रेजिस्टेंस दोस्तों ये कल के दिन क्लियर कर लेता है देन डेफिनेटली दोस्तों 96 एंड 104 आपको आसानी से इस काउंटर के अंदर आता हुआ देखने को मिल जाएगा। आपने देखा होगा सब काउंटर्स कितनी अच्छी सी तेजी कर रहे थे। भेल देख लीजिए, सेल देख लीजिए। सेल ने दोस्तों थोड़ा अंडर परफॉर्मेंस किया है, भेल ने काफी अच्छा शानदार कारोबार किया है और अब बारी आई थिंक सेल की है। वहीं सेंटीमेंट्स की अपन बात करें तो 88% लोग बुलिश है, 12% लोग बियरिश है। तो ओवरऑल रिटेल सेंटीमीटर यही कहता है कि यहाँ से अप ट्रेंड जो है वो आपको स्टॉक में जारी रहता हुआ देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं स्टॉक के इंट्राडे के चार्ट्स पर और कल के एंड लॉन्ग टर्म के टारगेट्स पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स स्टॉक के मैं चार्ट्स पर आ गया हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं 2000 लगभग अगर 21 की बात है, अप्रैल की बात है, जब काउंटर ने डेढ़ सौ रुपये का हाई छुआ था। यहाँ पर आप देख सकते हैं 10 मई 2021 की बात है, डेढ़ सौ रुपये के लेवल पर यह शेयर था। गिरावट करता है लगभग 75 तक ये शेयर आता है। जी हाँ, 75 के भी लेवल्स के नीचे ये शेयर होता है लगभग। लो की अगर अपन बात करें तो लो लगभग दोस्तों इस काउंटर का चौंसठ रुपये बनता हुआ देखने को मिलता है। चौंसठ का फिर से ये शेयर नब्बे होता हुआ देखने को मिला है। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं over the years, over the period of years इस काउंटर ने बहुत तगड़ी वेल्थ डिस्ट्रॉय करी है। लेकिन कंपनी ने डिविडेंड्स कंसिस्टेंटली दिए। जब शेयर डेढ़ सौ रुपये पर था उसके बाद आप देख सकते हैं चार पांच डिविडेंड्स आते हुए देखने को मिले। और I think so metal counters ने जिस हिसाब से अंडर परफॉर्मेंस दिखाई है पिछले दो तीन सालों में, आई थिंक सो मेटल्स का अब टाइम आता हुआ देखने को मिलेगा। और 2023 जो है वो आपको मेटल सेक्टर के नाम डेफिनेटली रहता हुआ देखने को मिल सकता है। और यहाँ से मुझे लगता है कि आने वाले एक से डेढ़ साल के अंदर अंदर फिर से जो है लेवल था स्टॉक का 150 का, उस लेवल को फिर से ये share SAIL steel authority of India regain करता हुआ देखने को मिलेगा। अगर अपन बात करें अब कल के टारगेट्स की, तो कल के दिन मेरी यही सलाह है दोस्तों, वेट करेंगे कुछ आधे घंटे का। अगर आधे घंटे में दोस्तों स्टॉक पॉजिटिव मूवमेंट देता है देन डेफिनेटली आप खरीद कर चले इंट्राडे बेसिस पर। एंड आई थिंक सो अगर कल के दिन ये स्टॉक ने 92 का जो लेवल है वो तोड़ दिया, देन डेफिनेटली आपको कल के दिन भी एक छः सात परसेंट की तेजी आसानी से काउंटर में देखने को मिल सकती है। तो कल की मेरी अगर स्ट्रेटजी की बात करें तो कल मेरी यही सलाह है, एग्जैक्टली नाइन्टी वन रुपीज़ के लेवल का वेट करना है आपको। अगर उसके ऊपर ये शेयर टिके तो ज़रूर बाय करके चले इस स्टॉक को। एंड इंट्राडे में नाइन्टी थ्री रुपीज़ तक के टारगेट आपको इस स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। और कल मेरी यही सलाह है, आज नौ परसेंट की तेजी काउंटर ने की तो हो सकता है कि ये शेयर आपको थोड़ी छोटी मोटी गिरावट करता हुआ देखने को मिल जाए, तो गिरावट में ज़रूर आप इस स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं। बजट तक के टारगेट की अगर हम बात करें तो बजट तक मुझे लगता है कि ये जो काउंटर है वो आपको मिनिमम टू मिनिमम हंड्रेड से हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ के टारगेट्स आसानी से दिखाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों फॉर वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.